अब देख रहे हैं SKP Live News धार के बस स्टेंड स्थीत कॉंग्रेस का रेले पर पत्र पर रिशद कॉंग्रेस के जिलाद्यक्ष कमल किशोर पाटिदार के दोरा आई जीत की गई उन्होंने बताया कि कॉंग्रेस प्रियंका गांदी, कमलनाच, जैराम रमेश और अरून लियादों के खिलाफ एफायर दर्ज की गई है कॉंग्रेस के जिलाद्यक्ष ने बताया कि मध्यबदेश में 50% कमिशन राज की शिवराज सरकार को बेनकाब करने पर हमारे नेताओं के विरुद्ध प्रकरण दर्ज किये जा रहे है धार जिला कॉंग्रेस कमेटी इसके निंदा करती है वही हम सरकार के और भी घोटाले उजागर करेंगे वही कॉंग्रेस के जिलाद्यक्ष कमल किशोर पाज़दार ने बताया कि पिछले साल 13 अगस्त के दिन कारम बान फूट गया था कि ये सब जो जूटी रिपोर्ट दर्ज करवाई गई है वह वापस नहीं ली जाती है तो मांदुलन करेंगे और इस सरकार को खड़ फेकनी की बाद भी जिलाद्यक्ष कहते ने जरा है इस प्रेस कॉंफरेंस में प्रदेश कॉंग्रेस के मासची कुल्दी सिंग बुंदेला धार जिले के प्रभारी निर्मल मेता रेवती रमन राजुखेडी शहर कॉंग्रेस अध्यक्ष जजबीर सिंग चावड़ा कारेकारी अध्यक्ष प्रमोस सेनापती कॉंग्रेस के प प्राप्त हुआ कि हमारे कुछ नेताओं पर जिसमें प्रेंका गांदी जी कमलनाथ जी अरून यादव जी एम जैराम रमेज जी हमारे मीडिया परभारी इसके संवन में जो इन्हों ने जूटी रिपोर्ट जगे जगे लिख वई उसके हम निंदा करते हैं इस संदर में प् ग्राम पंचाष्थ से लगा कि जीला इस थर तब अंदोलन होगा है जीला इस्थर्ट पो करेंगा कि अब हैसा कुछ ने हमारों जैसे ही महतपरदेश कांगरेस कम्रेश कम्शे काहँए कि आप अन्दोलन चालू करो तह भी आपक तुरंद काल चालू पर देंगा कमल कुछ पार्टिदार जीला कांगरसर देप था